Hello everyone, this is Neetu Singh, Drishti teaching exam में आप सबका स्वागत है। आज की क्लास में हम बात करें CTET का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आ, उसके बारे में आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। एंड टॉपिक का नाम है मैग्नेट। तो चलते हैं जरा टॉपिक की तरफ चलेंगे। जैसा कि आप सब यहाँ देख रहे हैं, टॉपिक का नाम है मैग्नेट और हिंदी में इसको हम क्या बोलते हैं, चुंबक। कहीं ना कहीं डेली लाइफ में आप सबने भी देखा भी होगा, यूज भी किया होगा, बचपन में खेला भी होगा। और चूंकि पेपर में पूछता है, ना कि केवल CTET में, बाकी और Teaching Exams में भी कहीं ना कहीं पूछता है और साथ के साथ वनडे एग्जाम्स में भी इस टॉपिक से क्वेश्चंस आते हैं। तो चलेंगे जरा इस टॉपिक के बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे magnet, when we talk about magnetic और नॉन मैग्नेटिक मटेरियल, तो हमें एक पॉइंट तो हमें साफ साफ समझ में आता है कि Magnetic Materials वो होते होंगे जो कहीं ना कहीं लोहा या लोहे से बनी हुई चीजों को अपनी तरफ खींचने की क्षमता रखते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक सब्सटेंस बोलते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये है कि जो Magnetic Materials चुंबक की ओर आकर्षित होने वाले पदार्थ चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं, जैसे लोहा, निकल या कोबाल्ट। ये कहीं ना कहीं क्या करते हैं, लोहा या लोहे से बनी हुई चीजों को अपनी तरफ खींचते हैं। तो ये तो हो गया magnetic substance. Non magnetic substance obvious सी बात है, जस्ट उसका अपोजिट हो जाएगा, जो कि हमें साफ साफ समझ में आता है। लकड़ी, सोना, तांबा, प्लास्टिक, ये सब कहीं ना कहीं इन पर मैग्नेट का कोई असर नहीं होता, तो इनको हम क्या बोलते हैं, नॉन मैग्नेटिक सब्सटेंस बोलते हैं। करेक्ट है। अब चलते हैं थोड़ा सा प्रॉपर्टीज के बारे में जरा हम बात करेंगे, जो कि मेन इंपॉर्टेंट कहीं ना कहीं आज के सेशन के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसकी प्रॉपर्टीज क्या है मैग्नेट की। सबसे पहली चीज आपको जो यहाँ पर दिख रही होगी, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा लिखा हुआ है poles of the magnet. Actual में होता क्या है वो मैं आपको समझा देती हूँ, जरा ध्यान से समझेंगे। ये देखिएगा जरा, होगा क्या, मैग्नेट के अंदर में आप अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरीके के कुछ पोल्स दिखेंगे। इसको बोलते हैं नॉर्थ पोल, इसको बोलते हैं साउथ पोल। करेक्ट है, उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव। तो मैग्नेट के लिए अगर आप देखोगे यहाँ पर अगर आपने लोहा या लोहे से बनी हुई चीजें अगर आपने ली, मान लीजिए लोहे की कील है, जब भी आप लोहे की कील के पास इसको लेकर जाओगे, लोहे की कील के पास, और कहीं ना कहीं एक निश्चित एरिया में जो आसपास की एरिया में ही, बहुत दूर नहीं है, तो मैक्सिमम जितनी भी कील्स हैं वो सब क्या करेंगी, वो सब पोल्स पर आकर चिपक जाएंगी। इससे क्या प्रूफ होता है? इससे प्रूफ ये होता है, क्योंकि मैग्नेट तो आप पूरा लेकर गए हो, लेकिन लोहे की जो कील है वो यहाँ पर किनारों पर आकर चिपक जाएंगी। तो इसका मतलब क्या समझ में आता है? इससे हमें ये पॉइंट समझ में आता है कि जो मैग्नेट के अंदर में जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज है वो पोल्स पर मैक्सिमम होंगी। पोल का मतलब ध्रुव पर मैक्सिमम होंगी, मिडिल में कम होंगी। करेक्ट है, ये वाला पॉइंट समझ में आता है। या फिर इसको और आम भाषा में आप ये कह सकते हो कि मैग्नेट के अंदर में जो मैग्नेटिज्म वाली जो प्रॉपर्टीज होंगी वो मैक्सिमम यहाँ पर ध्रुवों पर होंगी और मिनिमम कहाँ पर होगा, यहाँ सेंटर बीच में। करेक्ट है, ये वाला पॉइंट समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप ये पॉइंटर्स लिख सकते हो कि magnetic properties will be maximum at poles, जो कि आप ये कर सकते हैं। तो एक तो ये हो गया।
ये हो गई आपकी फर्स्ट प्रॉपर्टी। इस वाले पिक्चर में भी यही कहीं दिखाने की कोशिश की जा रही है, जो आप साफ साफ समझ सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहली बात, छड़ चुंबक के चिपके लोहे के बुरादे। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लोहे के बुरादे को यहाँ मैक्सिमम है, क्योंकि पोल्स पर यहाँ पर मैक्सिमम खींचने की क्षमता है मैग्नेट के पास में, यहाँ पर भी, और मिनिमम कहाँ पर होगा, यहाँ सेंटर में, करेक्ट है। दूसरा एग्जाम्पल आपको यहाँ पर दिख रहा है कि पर्याप्त लोहे के बुरादे के साथ में ए वाला दिख रहा है, जहां मैक्सिमम यहाँ पर होगा, पोल्स पर ये चिपके हुए हैं। दूसरा है कुछ बुरादों के साथ, तब भी पोल्स पर है, और लास्ट में आता है बिना बुरादे के साथ, तो ये आपका प्लेन होगा, इसमें कहीं पर भी मैग्नेटिज्म नहीं होगा। आगे चलते हैं दूसरी प्रॉपर्टी पर। दूसरा अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपने अगर मान लीजिए अगर आपने दो मैग्नेट लिया हुआ है, यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, ये है आपके पास में नॉर्थ पोल साउथ पोल, और यहाँ पर अगर आपने ले लिया नॉर्थ पोल साउथ पोल, तो होता क्या है मैग्नेट के अंदर जो दूसरी प्रॉपर्टी है, अगर अपोजिट पोल्स होंगे तो they will attract each other, यानी कि अगर यहाँ पर साउथ पोल दिख रहा है, यहाँ नॉर्थ पोल दिख रहा है, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, अपनी तरफ खींच लेंगे। करेक्ट है, ये वाला पॉइंट समझ में आ रहा है। तो ये क्या करेंगे, अपनी तरफ में खींच लेंगे, ठीक यहाँ। लेकिन अगर यहीं पे दूसरा सिनेरियो अगर आपने लिया, मैग्नेट के अंदर में एक चीज और बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग है कि ये हमेशा ही पोल्स में होते हैं। जैसे मान लीजिए आपने नॉर्थ पोल साउथ पोल हमेशा ही इसी तरीके से होंगे। मान लीजिए यहाँ नॉर्थ पोल साउथ पोल था और अभी आपने क्या कर लिया, यहाँ पर साउथ पोल आपने लिया, यहाँ देखेंगे साउथ पोल नॉर्थ पोल, ये दोनों एक दूसरे को धक्का देंगे। यहां पर क्या करेंगे, यहां पर they will repel each other, repel each other. Hindi में आप क्या लिखेंगे, धक्का देंगे, धक्का देंगे एक दूसरे को, करेक्ट है, या पुश करेंगे एक दूसरे को। तो कहीं ना कहीं यहां पर क्या हो जाएगा, अगर सेम पोल अगर मिल जाएगा, यहाँ साउथ पोल है, यहाँ साउथ पोल, या फिर यहाँ भी नॉर्थ होता है, यहाँ भी नॉर्थ होता है, ये दोनों एक दूसरे को धक्का देंगे। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, करेक्ट है। ये वाला पॉइंट समझ में आ रहा है सबको, डन। तो ये हो गई दूसरी प्रॉपर्टी। तीसरी प्रॉपर्टी अगर आप जाते हो तो एक पॉइंट आपको ये भी पॉइंट समझ में आ जाएगा, साफ साफ यहां पर ही लिख कर देती हूं मैं। मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स जो होंगी, यहां पर अगर आपने मैग्नेट लिया, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स हमेशा ही नॉर्थ से साउथ पोल की तरफ चलती हैं। ये देखिएगा, ये जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है ये हमेशा ही नॉर्थ टू साउथ चलेगी। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, जब ये नॉर्थ टू साउथ दिख रही है, यहां पर मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स के बीच में जो डिस्टेंस है वो आपको कम से कम दिख रहा है। इसका मतलब है यहां पर लोहा या लोहे से बनी हुई चीजों को खींचने की क्षमता है ना, वो यहाँ पर ज्यादा होगी पोल्स पर, करेक्ट है। तो ये आपको यहाँ पर ये जो दिख रहा है ये इसी वजह से ही यहाँ पर दिख रहा है कि इसका जो घनत्व यहाँ पर आपको ज्यादा दिखेगा, करेक्ट है। इसको मैं थोड़ा और एग्जैक्ट और अप्रोप्रिएट बना देती हूँ, जरा यहाँ चलेंगे जरा।
ये देखिएगा, ये ऐसे दिखेगा, ठीक, क्लियर हो गया। फोर्थ में ये पॉइंट भी आप समझ सकते हैं, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स जो है they will never intersect each other, एक दूसरे को ये काटेंगे नहीं, ये पॉइंट भी आप साफ साफ समझ लीजिएगा, करेक्ट है। नेक्स्ट पॉइंट पर आता है कि कभी भी अगर आप, कभी भी अगर आपने मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड किया तो मैग्नेट हमेशा ही नॉर्थ और साउथ पोल दिखाएगा। आपने एक धागा लिया, मैग्नेट को बांधा और मैग्नेट को आपने फ्रीली सस्पेंड करेंगे, वो हमेशा ही नॉर्थ एंड साउथ पोल आपको दिखाएगा। वो एक अलग बात है, उसका एक अलग रीजन है, अर्थ के नीचे भी मैग्नेटिज्म है, उसका जस्ट डायरेक्शन अपोजिट है। हाल फिलहाल लेमन लैंग्वेज में अगर आपने बहुत ज्यादा फिजिक्स की जानकारी नहीं है, पहले नहीं पढ़ा है, अभी आप इतना समझ सकते हैं कि मैग्नेट को कभी भी हम फ्रीली सस्पेंड करेंगे हमेशा ही नॉर्थ साउथ डायरेक्शन दिखाएगा। पुराने टाइम पे अगर, अगर आपने देखा होगा तो लोग कंपास का भी यूज करते थे, और कई बार आपने देखा होगा लोग अगर डिस्टेंस ट्रेवल करते थे, मान लीजिए रात को अगर देख चल रहे हैं तो रात को जब चलते थे तो पोल स्टार को देखते थे जो हमेशा ही आपका उत्तर दिशा में होगा, और दिन में जब चलते थे तो ये देखते थे कि सूरज किधर की साइड से उगा और किधर की साइड में आपका, आपका जो है वो आपका सनसेट हुआ, तो वहां से लोगों को डायरेक्शन का आइडिया होता था। और आज के टाइम पर भी अगर, अगर आप सी के थ्रू अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं तो वहां पर भी लोग कहीं ना कहीं कंपास जरूर रखते हैं नेविगेशन के लिए, करेक्ट है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे ये कंपास आपको कुछ इस तरीके का आपको दिख जाएगा। आजकल तो फोन में भी आपको कंपास अगर आपको डाउनलोड करना और चाहते हैं कि घर का डायरेक्शन ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए, पूजा घर का ऐसा होना चाहिए, एक्स वाई जेड कुछ भी चीज अगर आप कहीं ना कहीं आर्किटेक्चर डिजाइन कर रहे हैं और अगर आपको डायरेक्शन फाइंड आउट करना है तो आप फोन के अंदर में भी कंपास प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करके और उसके बाद आप देख सकते हैं कि हाँ यहाँ डायरेक्शन कौन सा होगा, करेक्ट है। खैर हाल फिलहाल जो मुझे आपको बताना था, जो प्रॉपर्टीज थी वो मैंने अभी आपको बताई कि मैग्नेट के अंदर में जो मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी होगी वो पोल पर यहाँ पर मैक्सिमम होगी, यहाँ पर कम होगी। अगर यहाँ पर सेकेंड प्रॉपर्टी में आपने देखा कि अगर अपोजिट पोल्स होंगे they will attract each other, एक दूसरे को अपनी तरफ खींचेंगे। अगर यहाँ पर सेम पोल है ये they will repel each other, यानी धक्का देंगे। फिर हमने देखा मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स जो होंगी वो हमेशा ही नॉर्थ से साउथ की तरफ ट्रेवल करती हैं। इसके अलावा यहाँ पर मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स यहाँ पोल्स पर जो होंगी बहुत पास पास में होंगी। क्यों? ये चीज ये प्रूव करता है कि मैग्नेटिज्म अपनी तरफ खींचने की क्षमता यहाँ पर आपके पास ज्यादा होगी। और नेक्स्ट एक मैंने अभी आपको बताया कि मैग्नेट को कभी भी फ्रीली सस्पेंड करेंगे ये हमेशा ही आपको नॉर्थ एंड साउथ डायरेक्शन देगा। तो ये थी कुछ जो इंपॉर्टेंट चीजें थी, जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज थी वो मैंने अभी आपको बता दिया। और साथ के साथ में ये हमेशा ये वही वाला है जो मैंने अभी आपको बताया, नॉर्थ एंड साउथ डायरेक्शन में आकर रुक जाएगा, करेक्ट है। इसके अलावा ये आपका कंपास है और यहाँ पर अगर आप देखोगे जब भी हम डायरेक्शन फाइंड आउट करते हैं तो यहाँ पर देखिएगा ये होता है नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, करेक्ट है। और यहाँ पर आपको क्या दिख जाएगा, ये हमेशा ही नॉर्थ एंड साउथ डायरेक्शन में आपका जो कंपास है वो आपको दिखेगा, ठीक।
नेक्स्ट पॉइंट पर आता है कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मेंटेनेंस ऑफ मैग्नेट, मैग्नेट को किस तरीके से हमें रखना चाहिए, तो छड़ चुंबक के जोड़ों को असमान ध्रुवों के पास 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 रखना चाहिए। वो इसीलिए बोला गया है यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि जोड़ों के असमान ध्रुव यानी कि डिसिमिलर जो ध्रुव होंगे उनके पास रखना चाहिए। छड़ चुंबक को लकड़ी के टुकड़े से अलग कर उनके सिरों पर नरम लोहे के दो टुकड़े लगाने चाहिए ताकि ये आराम से रह सके, इनका मैग्नेटिज्म पर असर ना पड़े। नाल चुंबक के ध्रुवों के संपर्क में लोहे का एक टुकड़ा रखना चाहिए ताकि मैग्नेटिज्म अच्छा सही रहे। सीडी, कैसेट, मोबाइल, टीवी इन सबसे दूर रखना चाहिए। पहले के टाइम पर जब मोबाइल आया कर, वो मोबाइल हुआ करते थे और कीपैड मोबाइल हुआ करते, जब भी कॉल आती थी आपने नोटिस कभी किया होगा तो टीवी पर कुछ भी अगर चल रहा था तो पहले ना वो थोड़ा सा वाइब्रेशन होता था, ये पता चल जाता था कॉल आने से पहले ही, है ना, वेव्स की वजह से। तो ये वही एक पॉइंट है जो आपको यहाँ साफ साफ समझ में आएगा कि सीडी, कैसेट, मोबाइल इन सबसे चुंबक को दूर रखना चाहिए। गर्म करना, हथौड़े से पीटना, ऊंचाई से गिरना, इससे मैग्नेटिज्म पर कहीं ना कहीं असर पड़ता है और मैग्नेटिज्म खो जाता है। तो ये था सारी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट चीजें जो मैंने आज, आज आपकी क्लास में बताया। तो आई होप क्लास आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी और मैं उम्मीद करूंगी कि जब भी जो भी आप चाहते हैं कि जिस टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो आए वो आप मुझे जरूर बताइएगा। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.